दोस्तों नमस्कार, एनसीईआरटी गणित कक्षा दसवीं में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग प्रश्नावली एक दशमलव एक के प्रश्न संख्या एक को सॉल्व करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। तो इस सवाल को सॉल्व करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम आखिर होता क्या है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि यूक्लिड का विभाजन प्रमेय का कहता है कि दो धनात्मक पूर्णांक ए और बी दिए रहने पर अद्वितीय पूर्ण संख्याएं क्यू और आर प्राप्त होती है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर. यहाँ शून्य से बड़ा और बराबर है आर और आर से बड़ा है बी। तो इसके साथ हम ये भी समझ लेते हैं कि ए, बी, क्यू और आर का मतलब क्या है। तो यहाँ ए को भाज्य कहते हैं, ठीक है, बी को भाजक, क्यू को भागफल तथा आर को शेषफल कहते हैं, ठीक है। यानी फाइनल होता है भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेषफल। अगर यहाँ से आपको समझ में नहीं आता है तो आइए आपको और समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, जिस संख्या में हम भाग देते हैं उसे भाज्य कहते हैं, ठीक है, यहाँ इसे ए कहा गया है, और जिससे हम भाग देते हैं उसको भाजक कहते हैं, यहाँ इसे बी कहा गया है। भागफल जो होता है उसे हम क्यू कहते हैं और शेषफल को आर कहते हैं, ठीक है। तो फाइनल इस सवाल में हमें क्या करना है कि भाग बनाना है और उसको क्या करना है कि भाज्य बराबर भाजक गुने भागफल प्लस शेष के रूप में लिख देना है। यही क्या हो जाता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का हो जाता है। तो आइए सवाल को सॉल्व करते हैं। यहाँ हमें लिखना है चूंकि 225 बड़ा है 135 से, ठीक है। इसके बाद क्या करना है कि 225 में 135 से भाग देना है, ठीक है। भाग देकर और उसे हमें लिखना है इसके रूप में। तो 135 से भाग देना है 225 में, तो एक बार में लगाएंगे कितना आ जाएगा 135, दो बार में लगाते तो इससे ज़्यादा हो जाता है, यानी 135 दूना कितना हो जाता 270, ठीक है। अब यहाँ घटाना है तो पाँच में से पाँच माइनस करेंगे तो कितना आएगा शून्य, दो में से तीन नहीं घटेगा, एक दहाई पैंचा लेंगे कितना हो जाएगा बारह, बारह में से तीन गया तो नौ, और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हमने आपको बताया था कि इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलेंगे बी, क्या बोलेंगे बी, इसको बोलते हैं ए, और इसको बोलते हैं क्यू, और इसको बोलते हैं आर, ठीक है। तब हमें क्या करना है कि इसके रूप में लिखना है, तो आइए लिखते हैं।
चरण वन, ठीक है, तो चरण वन में लिखना है कि 225 यानी ए का जो मान है वो क्या है, 225 है, ठीक है, बराबर बी का मान कितना है, तो बी का मान है 135, तो लिखेंगे 135 गुने क्यू का मान कितना है, तो एक है, तो लिखेंगे एक प्लस आर का मान कितना है 90, तो लिखेंगे 90, ठीक है। लिखेंगे चूंकि शेषफल बराबर नहीं है शून्य के, ठीक है, क्योंकि शेषफल जो है वह शून्य नहीं आया है, हमें शेषफल शून्य का इंतजार है, ठीक है। जब शेषफल शून्य आ जाएगा तो उसी का क्या हो जाएगा, जो बी वाला होगा वही फाइनल मेरा एच सी एफ हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे, अब क्या करना है कि फिर से इसको घेर देना है, ठीक है, और इस वाले को अंदर में लिखना है, तो 135, ठीक है, तो 90 एकम क्या हो जाएगा, 90, तो 5 में से शून्य माइनस करेंगे कितना हो जाएगा 5, 13 में से 9 गया तो कितना आएगा 4, ठीक है। अब यहाँ क्या हो जाएगा कि इस वाले को छोड़कर चलेंगे, अब यहाँ से हमें देखना है, ठीक है। तो ए वाला मेरा हो जाएगा बी, ए वाला हो जाएगा ए, ए वाला हो जाएगा क्यू और ए वाला हो जाएगा आर, ठीक है। और फिर हमें चरण दो के लिए लिखना है, चरण दो, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या करना है कि ए बराबर बी क्यू प्लस आर के रूप में ही लिखना है, ठीक है। तो ए का मान कितना है, ए का मान है 135, ठीक है, तो 135 लिखेंगे बराबर बी क्यू, तो बी का मान कितना है 90 गुने क्यू का मान है 1 और आर का मान है 45, तो लिखेंगे 45, ठीक है। फिर लिखेंगे चूंकि शेषफल बराबर नहीं है शून्य के, ठीक है। फिर आगे बढ़ेंगे और इसको घेरेंगे, ठीक है। अब इस वाले 90 को यहाँ लिखेंगे, तो 45 दूनी 90, ठीक है। यहाँ शेष क्या हो जाता है, शून्य में से शून्य घटेगा तो कितना बचेगा शून्य, और नौ में से नौ घटेगा तो क्या बचेगा शून्य, ठीक है। तो फिर यहाँ हमें क्या करना है कि इस वाले को क्या मानना है, बी मानना है, इसको ए, इसको क्यू और इसको आर। चरण तीन, तो फिर हमें लिखना है ए बराबर बी क्यू प्लस आर के रूप में, तो ए का मान कितना है, ए का मान है मेरे पास 90, तो लिखेंगे नब्बे बराबर बी क्यू प्लस आर. तो बी का मान कितना है, बी का मान है पैंतालीस, तो लिखेंगे पैंतालीस गुने क्यू का मान है दो, तो लिखेंगे दो, और आर का मान कितना आया, शून्य आया, तो लिखेंगे शून्य। देखिए ए के जगह पे नब्बे, बी के जगह पे पैंतालीस और क्यू के जगह पे क्या आ गया, दो आ गया, और आर के जगह पर फाइनल मेरे पास क्या आ चुका है, शून्य आ चुका है। ठीक है, जब आर के जगह पे शून्य आ जाएगा तो लिखेंगे चूंकि शेषफल शून्य प्राप्त हो गया, शून्य प्राप्त हो गया और इस चरण का, इस चरण का भाजक कितना है, पैंतालीस है, तो लिखेंगे पैंतालीस है, अतः एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस का महत्तम समावर्तक यानी एच सी एफ कितना है, पैंतालीस है। ठीक है, यही मेरा फाइनल क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।